AWS देता है आपको 12 मंथ्स के लिए फ्री टीयर यूजेज, जिसमें आप बिना कुछ पे किए सीख सकते हो AWS को एंड किक स्टार्ट कर सकते हो अपने cloud career को। बट क्या आप श्योर नहीं हो कि स्टार्ट कहाँ से करें? फिकर नॉट, मैं हूँ ना। Hey learners, welcome back to another amazing video of DevOps Pro। और आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं अपना खुद का AWS का brand new account with free tier, जिसमें आपको एक्सेस मिलेगा बहुत सारे AWS के रिसोर्सेज का, वो भी विदाउट एनी कॉस्ट। सो अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से नीचे जाके लाइक कर दो, चैनल को कर दो subscribe and bell notification on कर लो ताकि तुम्हें सारे नोटिफिकेशंस बहुत जल्द मिल जाए, एंड अपने दोस्तों के साथ करो share and let's roll the intro. सबसे पहले मैं आपको रिक्वायरमेंट्स बता देता हूँ AWS account को बनाने के लिए। प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले मेक श्योर आपके पास ये चीज़ें अवेलेबल हो। सबसे पहले आपको चाहिए होगा एक न्यू ईमेल आईडी जो पहले से AWS पे साइंड अप ना हो, एंड एक फ़ोन नंबर जो वेरिफिकेशन में यूज़ आएगा। उसके अलावा आपको चाहिए होगा एक डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड जिसमें ऑनलाइन पेमेंट सपोर्टेड हो। I know काफ़ी लोगों को कार्ड फाइंड करने में इशू हो सकता है, लेकिन खुद का अकाउंट बनाने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी के थ्रू AWS आपको बिल करेगा। ये AWS की तरफ से ही रिक्वायरमेंट है तो अभी हम इसको बाईपास नहीं कर सकते हैं, लेकिन कुछ ही टाइम में आपके लिए ऐसा कुछ हम लाने वाले हैं जिससे बिना किसी दिक्कत के आप AWS सीख पाएंगे। तो उसके लिए भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि जब हम उसे लॉन्च करें तो आपको तुरंत पता पड़ जाए। थर्ड है, हमें चाहिए एक मोबाइल टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के लिए, एंड लास्ट चीज़ है फोकस, वो तो आपके पास है ही। अगर आपको AWS free tier के बारे में नहीं पता है तो मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। AWS अपने न्यू यूज़र्स को एक्सप्लोर करने के लिए एंड सीखने के लिए 12 मंथ्स का फ्री यूजेज देता है, लेकिन ध्यान रहे ये सब कुछ फ्री नहीं है। काफ़ी सारी मेन मेन सर्विसेज आपको एक लिमिट तक फ्री यूजेज में मिल जाएगा। इस पेज पर आके आप चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन सी लिमिट कितनी आपको मिलेगी। अगर आपने अपने लिमिट के ऊपर कुछ भी यूज़ किया तो आपको उसके पैसे देने पड़ेंगे। बट डरिए मत, मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे इन चीज़ों का ध्यान रखें ताकि हमें पैसे वेस्ट ना करने पड़े। तो सबसे पहले आ जाइए इस पेज पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड अब क्लिक करते हैं क्रिएट अकाउंट पे। यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना है, या आपके रूट यूज़र का ईमेल एड्रेस रहेगा with the highest permission. Then आपको यहाँ पे अपना नेम डालना है, मैं यहाँ पे DevOps Pro डाल रहा हूँ। वेरीफाई दबाने के बाद आपको एक ईमेल आएगा विथ OTP, उसको आपको यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर देना है। नेक्स्ट स्टेप में एक सिक्योर पासवर्ड सेट करना है। ध्यान रहे कि ये पासवर्ड स्ट्रॉन्ग हो ताकि आपका अकाउंट हैक ना हो जाए। एंड अगर ये आपसे कैप्चा मांगता है तो कैप्चा को भी इंसर्ट कर दीजिए। इसके बाद आपको सेलेक्ट करना है कि आप AWS को किस लिए यूज़ करेंगे। मैं क्योंकि पर्सनल यूज़ के लिए बना रहा हूँ तो मैं पर्सनल ले लूँगा। फिर आपको यहाँ पे अपना full name, phone number, country और एड्रेस को डालना है और टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करके आप कंटिन्यू करें।
तो यहाँ पे अब आपको दिख रहा होगा कि आपको अपना कार्ड नंबर एंटर करना है एंड यहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए ये वन डॉलर्स या फिर अप्रॉक्सीमेटली जो भी आपकी करेंसी में चार्जेस होंगे वो ये काटेगा, लेकिन ये आपको वापस रिफंड भी हो जाएगा पैसा because this is just for verification. तो आप अब अपना card number, expiration, CVV and card holders का नेम डाल दीजिए। एड्रेस आप अपना एग्जिस्टिंग यूज़ कर सकते हैं एज बिलिंग एड्रेस एंड अगर आपके पास पैन कार्ड है तो टैक्स पर्पज़ के लिए आप यहाँ उसको डाल सकते हैं। मैं फ़िलहाल इसको स्किप कर दूंगा। अब वेरीफाई एंड कंटिन्यू पे क्लिक करें। इसके बाद आपको अपने कार्ड पे टू रुपीज़ या जो भी मिनिमम अमाउंट होगा उसका पेमेंट स्टार्ट हो जाएगा, जो आपको अपने कार्ड के अकॉर्डिंग पेमेंट कंप्लीट करना होगा। यहाँ मैं ओटीपी डाल के सबमिट कर देता हूँ। पेमेंट होने के बाद आपको यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई करना है, तो यहाँ टेक्स्ट या वॉइस का ऑप्शन है। Phone number and captcha insert करने के बाद सेंड एसएमएस को दबाएं। कभी-कभी एसएमएस आने में टाइम लग सकता है तो थोड़ा वेट करें। फिर भी अगर नहीं आए, जैसे मेरे केस में ओटीपी नहीं आया तो मैंने वॉइस कॉल वाला ऑप्शन यूज़ कर लिया। इसमें आपको एक कॉल आएगा AWS की तरफ से और स्क्रीन पे दिखाया हुआ नंबर आपको फ़ोन में डायल करना पड़ेगा। वेरिफिकेशन सक्सेसफुल होने के बाद लास्ट कुछ डिटेल्स आपको देनी है, जैसे purpose of registration and ownership type. ये आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। मैं यहाँ पे पर्सनल यूज़ एंड इंडिविजुअल को डाल रहा हूँ। लास्ट में आपको AWS का सपोर्ट प्लान सेलेक्ट करना है। तो जो भी आपको, जब भी आपको AWS से कोई भी हेल्प की ज़रूरत होगी तो इस सपोर्ट प्लान के अकॉर्डिंग आपको सर्विसेज मिलेगी। फिलहाल हम फ्री वाला ही यूज़ कर रहे हैं तो कंटिन्यू करेंगे। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका AWS account बन गया है। कभी-कभी इसको एक्टिवेट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो थोड़ा वेट करें एंड देन फिर से लॉगिन ट्राई करें। लॉगिन पेज पे आने के बाद आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, root user and IAM user. IAM user को हम आगे वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे, बट क्योंकि अभी हमने रूट यूज़र ही बनाया है जिसमें हाईएस्ट लेवल ऑफ परमिशंस है, हम उसी से लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पे आप अपना ईमेल डालें एंड नेक्स्ट में अपना पासवर्ड डालें। अब जो स्क्रीन आपको दिख रही है ये है आपका AWS का कंसोल। यहाँ की चीज़ों को देखकर कंफ्यूज मत होइए, हम सारी चीज़ों को एक-एक करके समझेंगे। यहाँ पे हम कुछ चीज़ चेंजेस कर सकते हैं, जैसे सेटिंग्स में जाके हम यहाँ पे डार्क मोड एक्टिवेट कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। ऑल्सो एक इम्पॉर्टेंट स्टेप अभी भी बाकी है, उसके लिए आपको न-, अपने नेम पे क्लिक करना होगा एंड देन सिक्योरिटी क्रेडेंशियल्स में जाना पड़ेगा। वो इंपॉर्टेंट चीज़ है मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन। जैसा मैंने आपको बताया था कि क्लाउड में आप रिसोर्सेज रेंट कर सकते हैं एंड उसका पेमेंट आपके कार्ड से कट होता है, तो इसमें आपका अकाउंट हैक होने के भी चांसेस रहते हैं एंड फिर आपके कार्ड पे फालतू बिल बन जाएगा। इसीलिए आप MFA को एक्टिवेट कर लीजिए ताकि आपके अलावा आपका अकाउंट कोई और लॉगिन नहीं कर सके। उसके लिए आप क्लिक करें असाइन MFA डिवाइस पे एंड डिवाइस नेम डाल लो। यहाँ पे वैसे और भी मल्टीपल मेथड्स हैं MFA के लिए, बट फिलहाल हम सिंपल ऑथेंटिकेटर ऐप का ही यूज़ करेंगे।
अब आपको अपने फ़ोन में Google authenticator to a mobile या फिर ऑथी ऐप का यूज़ करके इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है एंड उस पर आपको फिर एक कोड मिलेगा जो यहाँ पे आपको दो बार लगातार दो कोड्स को एंटर करना है। वो कोड टेम्परेरी होता है तो हर थोड़ी देर में वो रिफ्रेश होता रहेगा। ध्यान रहे ये काम थोड़ा सा आप जल्दी करें वरना कोड चेंज हो जाएगा। अब ऐड एम एफ ए को दबाएं एंड इसके बाद आपको एक बार लॉग आउट कर लेना है एंड देन फिर से लॉग इन करना है। ईमेल एंड पासवर्ड डालने के बाद आपको एक एम एफ ए का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे वही अपने फ़ोन से एक कोड लेके एंटर करना है एंड वेलकम, आपका AWS कंप्लीट है and now you are ready to learn. I hope बिना कोई दिक्कत आए आपका AWS account सेटअप हो गया होगा। अगर कोई भी इशू आप फेस कर रहे हैं तो कमेंट में बताएं, मैं ज़रूर आपकी हेल्प करूंगा। आप हमारा डिस्कॉर्ड भी ज्वाइन कर सकते हैं, हम वहाँ पे भी कनेक्ट कर सकते हैं। एंड वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, चैनल को करो सब्सक्राइब। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.